कर वेल्कम तो आज के वीडियो में हम जानेगे कि पैन एप्लिकेशन को ट्रैक कर सकते हैं थे तो यह दो तरीक यह जब पैन करक के लिए अपला करते हैं तो तो दो टाइपस में होते हैं अगर अपने एंच्टेल से अपलाई किया होगा तो एंच्ट के पोर्टल के साइट से आप उसर ट्रैक कर सकते हैं अगर अपने यूटिया ऐसे किया रहेगा तो यूटिया के साइट से हमें ट्रैक करना पड़ेगा तो हम सीदे मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं आप मोबाइल में आप किसी भी ब्राउजर का यूज कर सकते हैं पैन को ट्रैक करने के लिए में क्रोम ब्राउजर से इसको करता हूं अब सिर्फ यह आप डालनेंगे पैन स्टेटस नहीं तो आप अगर अपका पैन कड एनेज़ेल से बना है तो आप एनेज़ेल ट्रैक पैन स्टेटस करके डाल सकते हैं अगर आपका पैन यूटियाई से बना है तो आप वह यहापर डालके ट्रैक कर सकते हैं तो मेरा एनेज़ेल से बना है तो मैं सिधे यहापर एनेज़ेल ट्रैक पैन स्टेट करके सर्च को कर दूंगा और उसके बाद जो पहला ही वेबसाइट आएगा टींटीं.nhdl.com उसके उपर आएंगे उसके बाद जो हमने अप्लिकेशन भारा था तभी अपनों को एक अप्लिकेशन एक्नॉलज्मेंट नंबर मिलता है तो एकनॉलज्मेंट टाइप हमें सिले करनी है आपका क्या है पैन काड है और नहीं तो टैन काड है आप दोनों भी ट्रैक कर सकते हैं पैन और टैन को भी उसके बाद प्लिकेशन नंबर जो हमको मिला है वह आप एंटर करना है को एकनॉलज्मेंट नंबर एंटर करने के बाद फिर हमें वेरिफाई स्टेटेस आफ एप्लिकेशन के नीचे जो कैप्चा कोल्ड दिया है उससे हमें एंटर करना है आप यहां से रीफ्रेश भी कर सकते हो अगर आपको क्लियर ली दिखना नहीं नहीं रहेगा कैप्चा क करके इसी दिएमें सब्मिट के उपर क्लिक करें जाएं सब्मिट के उपर क्लिक करने अब यह हम को वो स्टेट नस रहाँ पैन का यह पहला दिखाया है ऐक नॉलिजमेंट नंबर ऌन उस एक उने और इसके नीचे यहां पर पैन का स्टेटास शोह रहा है जो कि लिखा है कि यॉर्पैन स्टेटास शोह रहा है कि यॉर्पैन इस बीन दिलिवर्ड ऑन 24 दिसेंबर 2021 बाई इसी आप भी घरबेट अपना पैन का स्टेटस चेक कर सकते हैं तो यह हो गया इन एच डियल का पैन का स्टेटस चेक करने का तो यह यूटिया का भी चेक कर सकते हैं इस तो आपके मैलूम पड़ेगा कि हमारा टेक से बना है और टीन कि आपक्ति UP अब उसके उपर जाके चेक कर सकते हैं और उसके सब से अपर रफ एक सेक्ट कर सकते तो बगर आपको यह वीडियो पसंद आपको तुम चैनल को लाइक करें शेर करें और सिस्क्राइब करें